नमस्कार, 4 sides TV में मैं शालीमार जायसवाल आपका स्वागत करती हूं। AIADMK ने साफ कर दिया है कि Lok Sabha चुनाव 2024 के लिए पार्टी अकेले ताल ठोकेगी। इस बार AIADMK बीजेपी के साथ चुनाव नहीं लड़ेगी। चुनाव आयोग ने Lok Sabha चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। पिछली बार की तरह इस बार भी चुनाव सात चरणों में होगा। पहले चरण के लिए 19 अप्रैल को Voting होगी, जबकि 1 जून को सातवें चरण के लिए मतदान होगा। Tamil Nadu की उनतालीस सीट पर पहले चरण में Voting होगी। इस बीच Lok Sabha चुनाव 2024 के लिए AIADMK ने 16 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। AIADMK ने चेन्नई दक्षिण सीट से Jayavardhan, उत्तरी चेन्नई से Royapuram Manoharan, Krishnagiri से Jayaprakash, ईरोड से अतरल अशोक कुमार, Chidambaram से Chandrahasan, Madurai से Saravanan, Namakkal से Tamil Mani, Theni सीट से VD Narayanasamy और Nagapattinam Lok Sabha क्षेत्र से Surjit Shankar को उम्मीदवार बनाया है। इसके अलावा AIADMK ने Salem Lok Sabha seat से Vignesh, Villupuram से Bakkiaraj, Arakkonam से AL Vijayan को ticket दिया है। AIADMK महासचिव एडप्पादी के Palaniswami ने बताया है कि AIADMK गठबंधन में तेनकासी निर्वाचन क्षेत्र से डीएमडीएमके को पांच सीटों पर, एसडीपीआई को एक सीट पर और पुथिया तमिलगम को एक सीट पर चुनाव लड़ेगी। AIADMK ने इस बार Lok Sabha चुनाव एनडीए से अलग लड़ने का फैसला किया है। पार्टी पिछले साल एनडीए से आधिकारिक तौर पर अलग हो गई थी। इससे पहले बीजेपी के पांच नेता AIADMK में शामिल हो गए थे। इनमें पार्टी के प्रदेश IT wing के प्रमुख सीआरटी निर्मल कुमार भी शामिल है। निर्मल कुमार ने प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष K Annamalai पर आरोप लगाया था कि उनकी डीएमके के एक मंत्री के साथ सांठगांठ है। रिपोर्ट के मुताबिक जिस समय AIADMK के नेता ई Palaniswami और O Panneerselvam के बीच विवाद हो गया था तो बीजेपी ने खुद को प्रदेश में मुख्य विपक्षी दल के रूप में प्रोजेक्ट करना शुरू कर दिया था।
इसी के बाद से दोनों सहयोगी दलों में मतभेद शुरू हो गए थे। साल 2019 में यह दूसरे चरण में मतदान हुआ था। पिछले चुनाव में डीएमके ने क्लीन स्वीप किया था और यहां मोदी मैजिक नहीं चला था। बीजेपी ने यहां पांच उम्मीदवार मैदान में उतारे थे और सभी को हार का सामना करना पड़ा था। इस दौरान बीजेपी को महज तीन दशमलव छियासठ फीसदी वोट ही मिल सके थे। पिछले चुनाव में बीजेपी के साथ AIADMK, पीएमके और डीएमडीके गठबंधन में शामिल थी।
राजनीति की खास खबरों के लिए देखते रहिए 4 sides TV.